अस्सेलाम वालेकूम विम्जान का मीना सबको मुबारक हो बहुत बहुत मुबारक हो सारे मेरे हिंदु भाई भी हैं जो रूजे रखते हैं हिंदु बहने भी हैं जो रूजा रखती है रखते हैं रखते हैं अवाज में थोड़ा खेर जबसे मैंने कहां कि मेरे अगले लाइफ का इंतजार करना तो मैं बता दूँ कि मैंने क्यूं कहा था इंतजार करना चार दिन के अंदर मैं लोगों से मिलने के लिए पुरी तरह तेयार मुचा हूं भी चार दिन के अंदर मैंसे तो तैयार मैं भी भी हूं लोगों से मिलने के लिए लेकिन कम से कम तीन रोजी एक मिलान से मैं बत्यारी करना हूं जाता फिर आपकी खिदमत में हिंदुस्तान की कोने कोने से आने वाली जो जनता मेरे पास आती है अपने हग और अनसाफ के लिए उनके लिए मैं चौते रोजे से बैट रही हूं सबकी फरियाज सुनने के लिए और उनके हग के लिए लडने के लिए किसे ने कहा कि मैं इंडियन कानून को नहीं मानती हूं मैं अपना कानून चलाती हूं वह गलत बात है, मैं जितने भी पेपरवर्क करती हूं, मैं जितना भी मेरा प्राक्टिकल वर्क होता है, वह सब कुछ according to the government, according to the rule and according to the constitution law of India, समझें आप सब, मैं कोई भी काम इलिगल नहीं करती है, मैंने अगर किसी का केस लिया है, उसके तरफ से अगर फाइलिंग की है, तो फाइलिंग में आपको सैटिफाइड मिलेगा के यह सी फाइलिंग हुई है, 100% और जो लोगों को मेरे पास इनसाफ मिलता है, तो यह कोई जोर्जबलस्ती नहीं होती है, यह mutual understanding जिब दोनों पार्टी की होती है, तब वो फैसला, मैं सोनाती हूं के यह फैसला है साहता चाह तो अबिस ही बात है, अगर आपकी बहन भी होगी, आप मिल पास इनसाफ लेकर आओगे, तो मैं यही बोलूँगे, लड़के को इमीरेट शादी करनी होगी लड़की से, फ़ना उसके उपर केस फाइल होता है, 376 का केस फाइल होता है, लड़की को धुका देना, यानि उस उसे सिर्फ शादवाइक का वादा करना और उसे शादी नहीं करना, तो वो भी एक बहुत बड़ा अपरात है, मैं औरतों के हग के लिए लड़ती हूँ, मैं चालेंज करती हूँ, एक भी जो भी सोशल वर्कर बनके, जिन लोगों ने मेरे पर एक जूटे केसिस बनाएं, जो जो सोशल वर्कर बनके, अब ये भी नए ने कौन उतर है, मार्किट में पता नहीं, उन लोगों को चालेंज है मेरा, फायर कॉपी में तुम्हारा नाम भी है, तुम्हारा नमबर भी है, सब कुछ है, मेरे तैसा एक काम करके बता हूँ, मैं तो 24 गंटे में ऐसे 50 काम करते हूँ, तो मैं एक लाइट डालती हूँ, क्योंकि हमारे जो मिया भाई लोग है ना, देखो बिल्को कितना फक्र है कि मैं मिया भाई हूँ, मैं हाज बहुत कुछ हुआ चान रात है, और अलाम भी लालमीन अल्ला ने मेरा साथ दिया है, मै बायज़द बैठी हुए हूँ, मेरे फॉन्स चालू है, अल्ला करम है, मैं लोगों से बात भी कर रही हूँ, और प्लान अफ आक्शन, कैसे हम मूव आउन करेंगे, जो हमारे हिल्पेट फांडेशन की टीम में, करप्टिट मेंबर थे, और आप कह सकते हैं, कि नेगिटी प्रफाइल लोग जो थे, उन सब को निकाल दिया जाएंगा, हमेशा के लिए, और जो है, हम पूरी तरीके से नई की टीम और्गनाइक्स कर रहे हैं, ठीक है, हमारे दिली ब्रांच, एक्सलेंट वोगे, मुम्रा का ब्रांच भी काम कर रहा है, I think, इम्रान खुद लीट कर रहा है महां पे, और हमारे भाइसाद है, मैं मेरे मुपे याग नहीं आ रहा है, इम्तियाद है, इम्तियाद है, इ नुरुल्ला अज़ाद के लिए एक्सिलेंसी हम देना चांद है, तो कि जिस तरीके से हमारे रहने, हमारे एप्सेंस में भी वो चीज़ों उन्होंने रखा और लोगों को इंसाफ दिलाया, उनको उनका हाथ दिलाया है, तो तुर्मेंडिस क्लाक फ़र आधा, मरे, तु फ यूद करते हैं, बहुत साली लोग जो चलते हैं मेरे लाइप आने पर, मैंने कहा थे कि मेरा अगले लाइप देखना, तो अगले लाइप में मुझे कुछ खेरा हैं आपसे, फुलनस दिखा है, एकलनस दिखा, बस, वेलकम बाग, अंडर्स्टां, वेलकम बाग, आपक, अ दाने वालों के लिए और दुश्मारों के लिए रच के रहे हैं कि दोस्तों आपके प्यार के साथ में आप लोगों के साथ के साथ में विदा लेना चाहूंगी और आपकी बहुत स्याता महबद है जो दिन धर में मेरे फोन पे 5000 सुदाद अमिस्तपाल होते हैं कि येस यानि के हर एक सेकेट फोन लाया जाए हूं डबल फाइजिरो मैं आप लोगों को एक छोटा सा एक्जाम्पल दिखाती हूं यह फोन अभी फ्लाइप मोड पे है कि क्योंके इस फोन को बेर करना ना मुम्किन है हम अभी बहुत जादा हार चुके हैं इसलिए हमने यह कर दिया है मैं आपको एक चीज दिखाती हूं अगर मैं इतनी ही बुरी है तो क्यों हिंदुस्तान के किसी भी व्यक्ति को हर एक सेकेट ना यह मेरा फोन आया अनलाइन मैंने अभी इसको फ्लाइक मोट से हटा है अब इस फोन को आप देख एक रिंग पे करने भी नहीं मिला है अभी आयू मैं अनलाइन ठीक है काटा मैंने फोन हम दूसरा ठीक है नंबर देखती रही है चल मैंने इसको रिंपे कर दी है फाइनली यह फोन में आपके स्पास है ना देती हूं आप यह फोन रखी ठीक है याने के हर एक सेकंड हर एक सेकंड में किसी ना किसी को हर एकम जो के अंदर किसी ना किसी को शम्रम झेक की जरूरत पढ़ती है वो क्यूं पढ़ती है अगर मैं इतनी ही बुरी हूँ तो वो क्यूं पढ़ती है जरूरत क्यूं पढ़ती है कानून है पुलिस्टेशन्स है सब कुछ है उसके बावजूत एक सोशल वर्कर की जरूरत क्यूं पढ़ती है मैं अपने आपको ना भगवान समझती हूँ ना मैं अपने आपको जिन्दावली समझती हूँ ना मैं अपने आपको कोई बहुत बड़ा खलीफा समझती हूँ मैं अपने आपको सिर्फ एक समात सेवी का समझती हूँ एक बात याद रखना दुश्मनों के लिए काऊंगी दुश्मनी तुमने भाव हमारे पास वाट दोगा लिविटे हमारे पास सालेंट को उसको बचता रहेगा हरी मिनिट में किसे ने किसे को शुबनमशे की जुरुत है तो क्यों जुरुत है सोचा मैंने मैं सोचल वर्क छोड़ दू है अच्छा मेरी दोस्ट शैनास खान की तरफ से आप सभी को रमजान मुबारक को उनका भी अभी फोन आया था उन्होंने कहा कि आपा मेरी तरफ से भी आप सब को मुबारक बार दीचे तो पूरे हंदस्तान को हमारी दोस्ट शैनास खान की तरफ से रमजान करी में मुबारक को और मेरी पूरी फैमिली की तरफ से आप सभी को रमजान बहुत पर दूबा जैसे मैंने कहा था कि मेरा अगला लाइट देखना मैंने बता दिया वेल्किन बारक रमजान है कल से अफ्तियारी के वक्त हमें बहुत इंतजार रहेगा पुरे हिंदुस्तान की अवाम से कौन सा भाई हमारा कौन सी बैन हमारी कहां से हमारी पास आ रही है जो हम से मिलना चाहते है वो SMS करें 550 पे आपको location रेट्रिस किया जाएगा आप हमारी ख़रा सकते हैं बजीर है वो फ़र्ब दिखाऊ यहां लोगों को दिखाऊ हम किसी को बुलाने नहीं जाते हैं शर्णम शेक यह नाम रोड पे चलने वाले किसी लॉंडा यह लॉंडिया का नहीं है यह हमारा नाम है समझे और हमें तो हमारे नाम पे उस्ताखी पसंद नहीं और तुमने तो उस्ताख गुनाय कबीरा कर दिया साली यकीन था हमें एक चीज़ पे कि खबरियों पे यह कभी भी यकीन नहीं करना ऐसा लोग कहते हैं प्योंकि वो खबरी जो होते हैं वो किसी के नहीं होते हैं वो गोश्ट के लिए गोटी के लिए पूरा पूरा बगरा हलाल करते हैं तो रमजान के इस वक्त पे मैं यह कहना चाहूंगे कि आप जानते हैं हम इसके बारे में बात कर रहे हैं उसे आप आप लोग भी जानते हैं वो खुद भी जानता है कि वो हमारी स्रांडल के नीचे भी कहीं भी नहीं है हुआ हमारी स्राइडल के नीचे भी कहीज भी नहीं है ना तु मुझह से माँप कर सकता है तो खबरी था और ये ठीक था यार लेकिन तू इतना कमीना खबरी था कि भाई बहन के रिष्ट्व की माँ बहन कर दिया मैंने तो तुझे बटन छोडने के लिए बुला था, बटन खाना छोड़ जा और मुझे छोड़ जाए तो तुने बीफ और बटन को एकसेब कर लियो और बहन को छोड़ दिया, बटन इतना इंपॉटंट हो और जूड गया उसके साथ जिस कमीने की नजर पहले से ही बुरी जुड़ गया उसके साथ, बस उसे मौका मिला, तुने उसका साथ दिया, और वो हमारी कम्प्लेंग, अभी उसके उसके उपर आक्शन नहीं लिया गया अगर, उसको अलोडी 15-20 दिन हो चुके है, मेरी फैलिंग को, अगर उसके उसके उपर आक्शन नहीं लिया गया, तो मैं लाइफ फासील होगे है, समझ गया, जिन साथ लोगों के नाम पे मैंने अप्लिकेशन फाइल किया है, तो मैं ये चीज अच्छी तरह जानती है, तो उन्हें सजा मेलनी चाहिए, उनके उपर एफाई आर बुक होना चाहिए, मुझे तकलीप पहुचाने के लिए, मिरा ना खराब करने के लिए, और मुझे MP का एलेक्शन में ना लड़ पाऊं, मैं कांटेस्ट ना कर पाऊं, मैं फार्म ना भर पाऊं, इसके लिए मुझे जेल के अंदर रखने की जो साजिश की गई, और जेल के अंदर मुझे जान से मारने की कोशिश की गई, तो इसका हिसाब तो देना पड़ेगा ना भाई, आप पुलीस वाले हो, आप चोर हो, आप साइको सावकार हो या आप खबरी हो, इसाब तो आपको देना पड़ेगा, याद रखना हमारे ये सांडल है नो, आप इसके नीचे भी कहीं नहीं, धूल में भी नहीं, तुम से हम दश्मनी क्या होंगी, बहुत-बहुत शुक्रिया, आप लोगी दुआएं मेरे साथ है, और सब मुसल्मानों का दिल से तहे दिल से शुक्रिया, और सभी हिंदु भाययों का तहे दिल से शुक्रिया, कि आप सब लोग मुझे इतना चाहते हैं, जब मैं कमेंस पड़ती हूं, तो मुझे अब ही जरूरत है, आप ही नहीं मनना है मुझे, पहले तो मुझे उनलों कुछ सजा दिलानी है, जिनने कानून के साथ खिलवाट की, कानून किसी के बाप की चागीर नहीं है, कि तुम्हारे पास तुम वर्दी पैन के बैठो या तुम पुरसी ले के बैठो तो तुम तु जाओ, कानून बिलकुल किसी की चागीर नहीं है, तुमने खेला न, कि तुम देना में, कि तुम देना में, हाँ वो दे, वो दे, वो दे, बता आप लोगो को, जब मैं भाइकला जेल से छुटी, तब ही मुझे जेल की तरफ से, पैन केटी गई, जेल की तरफ से, लोग मुझे कलम वाली बाई बोलते हैं, जे देखो न, क्या बोलू, बोलू क्या, कलम आ गई है हाथ में, आप तो समझ लो, आप तो समझ ले बिडू तेरा बुरा वक चलो हो गया, मेरी कलम चलने लगी, और सच्चाई, कितनी भी खामोशी से बोलो, सच्चाई सच्चाई होती है, जूट कितना भी चिला के बोलो, जूट जूट होता है, और भाईयो भेनम, आपको एक चीज बता दूँ, कि हमेशा में जैसे आप लोगों के इन्फोमेशन द फलाना किया, जिम्का किया, whatsoever, कुछ भी, तो वो F.I.R. उस officer को लेनी है, क्योंकि आप complain देने के लिए गये हैं, लेकिन, कोट वो जगा है, जहां पर वो साबित होगा, कि वो चीज सही है, या गलत है, लेकिन, वक्तिया तोर पे, जो ये जो शडियंदर जैसी चीज़े खे हो जाता है, जो अपना काम दंदा, इतना बखु भी निभा रहा है, कि वो अपने बच्चा समाल रहा है, वो अपना घर समाल रहा है, वो और 40 घर समाल रहा है, वो पचास फैमली समाल रहा है, वो भी नेकी की रोटी खा के, एक बंदा लाके बताओ, एक बंदा, कि शब्नम करके बताओ मुझे, थाबित करके बताओ मुझे, हाँ एच चीज है, इजज़त बहुत करते हैं लोग, अलहांदुलिल्ला, आज तक कभी भी हमारे मुंबई के किसी भाईय बेहन ने मुझसे बिल नहीं मांगा, पता है क्या, रीजन क्या है, वो ये समझते हैं, कि आपके कदम हमारी जगा पर बढ़ गई यही काफी है, और आज तक मैं अपने जिन्दगी में हजारों लोगों से, लागों लोगों समय लिया, ये 14 सालों में, लेकिन अगर उन सब में खड़े होने की हिम्मत होती है, ये बात होती है, तो वो भी शब्दम शेखी उट लेगों, चलो, जिसे अच्छा लगा, enjoy yourself, और जिसे बुरा लगा ना, तू तो जादा ही enjoy करना, ठीक है, I'll come back, किसी दिस चुरू हो गई है, love you India, वीडियो पसंद आया है, तो like करिए, अपने friends के साथ share करिए, और अगर आपके मन में के question है, तो आप नीचे comment करके,